हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में एक्सरसाइज 5.3 के दो क्वेश्चंस जो बच गए थे उसको कवर करेंगे हम लोग। फिर एक्सरसाइज 5.4 अगर हो सकेगा तो स्टार्ट कर लेंगे। अब ये क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी वाले हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 19 पढ़ते हैं पहले। 200 logs are stacked in the following manner, 20 logs in the bottom row, 19 in the next row, 18 in the next row next to it and so on. सबसे नीचे वाली लाइन में इसमें ऐसे 20 20 लॉग्स रखे हुए हैं। उसके ऊपर में 19 हो गया, एक कम हो गया, उसके ऊपर में एक और कम हो गया, इस तरह से कम होते जा रहा है ऊपर की तरफ। In how many rows 200 logs, uh, in how many rows are the 200 logs placed and how many logs are there in the top row? बहुत ही ऑब्वियस क्वेश्चन है, कितना ऊंचा बनेगा जानने की कोशिश करेगा कोई भी, है ना। इस तरह से एक के ऊपर एक रखते जाना है तो कितना ऊंचा जाना है, हमें कहाँ तक जाना है। अब एक पहाड़ बहुत लंबा तो नहीं बना सकते हम लोग, नहीं बना सकते ना, उठा करके रखना भी है फिर उतारना भी होगा, इसलिए हाइट को पता करना है। बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन है, ऑब्वियस क्वेश्चन है। आंसर कैसे निकालना है? आंसर निकालने के लिए हमें एक एपी बनाना है। सबसे पहला टर्म बॉटम रो को ले लेते हैं। सबसे पहले तो इसी को रखेंगे, जब भी रखेंगे इसमें 20 लॉग आ गए। इसके ऊपर वाले में कितने आएंगे, एक कम 19, फिर ऊपर में एक कम 18, इस तरह से चलता जाएगा। एन टर्म्स, एन हमें नहीं पता है, ठीक है, ये गिवन है क्वेश्चन में। इससे हमें ए पता चल गया, फर्स्ट टर्म कितना है 20, बहुत ही सिंपल है ये तो। कॉमन डिफरेंस डी कितना है, माइनस वन। बहुत ही आसान चीजें हो रही हैं अभी तक तो। और हमें क्या दिया है, टोटल नंबर ऑफ लॉग्स जो किसके बराबर होगा, सम के बराबर होगा, है ना। इसमें 20 है, इसमें 19 है, 39 हो जाएगा, फिर इसमें 18 है, 57 हो जाएगा। इस तरह से टोटल दिया हुआ है, total S N. N row में अगर 200 लॉग्स आ जाते हैं तो वहां तक का sum S N is equal to 200 है। ये समझ में आ रहा है, S N is equal to 200 है। एन रोज में यदि रखा गया है तो वहां तक में टोटल नंबर ऑफ लॉग्स 200 हुए हैं, एस एन 200 होगा, यानी कि 20 प्लस 19 प्लस 18 प्लस इस तरह से dot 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 N terms तक यदि ऐड कर दें तो हमें 200 मिल जाता है।
तो एस एन का फॉर्मूला भी हमें पता है, S N is equal to N divide by two, two A plus N minus one multiplied by D. रख दो वैल्यूज, एक इक्वेशन हमें बनेगा 200 is equal to N divide by two, two A की वैल्यू कितनी हो जाएगी 40 plus N minus one into minus one. देख लो एक इक्वेशन है और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने वाला लग रहा है। इसको सॉल्व करेंगे हमारा काम हो जाएगा। कितना होता है 400 is equal to N 40 और ये प्लस वन हो जाएगा ना, minus one into minus one plus one, forty one minus N, ठीक है, यानी कि 400 is equal to forty one N minus N square. सब कुछ को लेफ्ट साइड में ले आओ, N square minus forty one N is equal to 400। Quadratic equation है जिसको सॉल्व करना है। अब तो सॉल्व करना आ गया है ना, सॉरी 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 क्या लिख दिया मैंने, plus four hundred is equal to zero. अब तो सॉल्व करना आता ही है क्वाड्रेटिक, बहुत कुछ सीख चुके हैं हम लोग क्वाड्रेटिक को सॉल्व करने के लिए। 400 को फैक्टराइज करना है दो नंबर्स में, जिससे कि दोनों का सम 41 आ जाए। कैसे आ सकता है? 40 इंटू टेन से काम नहीं बनेगा, क्या करें, 5 को इधर ले जाते हैं तो क्या होता है, 8 इंटू फिफ्टी से काम नहीं बनेगा, तो हिट एंड ट्रायल से फैक्टराइज करना है बस। 2 को यदि इधर ले आते हैं 16 इंटू ट्वेंटी फाइव से काम बनेगा क्या? 16 प्लस ट्वेंटी फाइव, यहाँ forty one, yes yes, sixteen into twenty five से हमारा काम बन जाएगा। N square minus sixteen N minus twenty five N plus four hundred is equal to zero, four hundred है यानी कि n minus sixteen into N minus twenty five is equal to zero. तो एन की दो वैल्यूज आ गई, 16 और 25। कौन सी वैल्यू लेनी है, कौन सी वैल्यू लेनी है? नेगेटिव नहीं है, नेगेटिव नहीं है तो एक को किसी को भी रिजेक्ट नहीं कर सकते हैं, दोनों पॉजिटिव वैल्यूज हैं। ऐसा तो हो नहीं सकता है कि 16 में यदि 200 लॉग्स पूरे गए हैं तो 24, 25 में फिर से 200 लॉग कैसे पूरेंगे? कहीं गलती की है क्या हमने? नहीं, गलती भी नहीं की है, फिर कैसे आ रहा है? देखो देखो देखो, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है ये। यहाँ पे इस दो में से एक वैल्यू को एक्सेप्ट करना है, एक को रिजेक्ट करना है। हमारे पास दो वैल्यूज आई है, 16 और 25।
सिक्सटीन वैल्यू आई है और एक में ट्वेंटी फाइव आई है। सबसे बॉटम रो में ट्वेंटी लॉग है हमारे पास, ट्वेंटी है इसमें, तो यदि ट्वेंटी रोस लगा देते हैं हम लोग तो ट्वेंटी से वन तक आ जाएंगे, ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, इस तरह से डॉट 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 करते करते वन तक आ जाएंगे। तो ट्वेंटी से ज़्यादा रो तो लग ही नहीं सकता है, ट्वेंटी से ज़्यादा रो लग सकता है क्या? नहीं लग सकता, इसलिए ट्वेंटी फाइव को रिजेक्ट कर देते हैं हम लोग। क्या वैल्यू आई हमारी? सिक्सटीन। एन की वैल्यू सिक्सटीन लेनी है। There cannot be more than 25 rows, uh, 20 rows, so n is equal to 16. N is equal to 16. Top row में कितने लॉग्स हैं निकाल दो। A sixteen is equal to twenty my, uh, plus fifteen into minus one is equal to five. ठीक है, सबसे ऊपर वाले में सिर्फ पांच लॉग्स हैं। क्लियर है? अब देखो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है, देखो ऊपर सबसे सिक्स, ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन इस तरह से है ना, यहाँ तक आते आते फाइव तक में तो हमारे दो सौ लॉग्स पूर गए, टू हंड्रेड पूर गए। हमें जो ये n is equal to twenty five value मिली थी, ऐसा सिचुएशन एक बार पहले भी हमारे साथ हुआ था। इसके बाद वाले लॉग्स जो होते हैं ना, इसके ऊपर वाला अगर एपी, सिर्फ एपी को कंसिडर करें, लॉग्स को भूल जाओ, लॉग्स को भूल जाओ, लॉग नहीं है, सिर्फ एक एपी बना रहे हैं हम लोग, सिर्फ एपी बना रहे हैं। तो यहाँ तक तो ट्वेंटी, सिक्सटीन टर्म्स हो गया था, टू हंड्रेड लॉग्स, सिक्सटीन टर्म्स हो गया है हमारे पास। अब एपी बनाते, आगे के सिर्फ एपी बनाते चलते हैं, एपी तो रहेगा। अगला टर्म क्या होगा? फोर, फिर क्या आएगा? थ्री, फिर टू आएगा, फिर वन आएगा, फिर जीरो आएगा, फिर माइनस वन आएगा, फिर माइनस टू आएगा, फिर माइनस थ्री आएगा, फिर माइनस फोर आएगा, आएगा। और देखो नाइन टर्म्स हो गए, ट्वेंटी फाइव टर्म्स हो गए, सिक्सटीन यहाँ था, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five terms. और ये प्लस फोर माइनस फोर होकर zero, plus three minus three add होकर zero, plus two minus two add होकर zero, one minus one add होकर जीरो। इन सारे टर्म्स का सम जीरो आ रहा है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन ने तो हमें बता दिया कि दो बार ऐसा होगा, दो बार ऐसा होगा, उसने हमें दोनों वैल्यूज दे दी थी। लेकिन लॉग्स के केस में यह पॉसिबल नहीं है। अगर हम लोग सिर्फ नंबर्स की बात करते, एक इस तरह का एपी बन रहा है जिसका सम 200 होना चाहिए, तब दो पॉसिबिलिटीज हो जाती। बात समझ में आ रही है? अगर सिर्फ हमें नंबर्स दिया रहता, इस तरह से नंबर्स अरेंज करने हैं एपी में, तब दोनों एक्सेप्ट हो जाती ये वैल्यूज, ये दोनों वैल्यूज एक्सेप्ट हो जाती। लेकिन हमें तो नंबर्स चाहिए नहीं, अभी चाहिए क्या, लॉग्स रखने हैं। तो जीरो लॉग कैसे रखेंगे, माइनस वन लॉग कैसे रखेंगे, यह पॉसिबल नहीं है।
इसलिए एक को एक्सेप्ट किया हमने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, एक्सरसाइज 5.3 का लास्ट क्वेश्चन है। In a potato race, potato race कभी खेला है स्कूल में क्या? पता है क्या होता है पोटैटो रेस? चलो क्वेश्चन पर पता चलेगा, नहीं पता है तो। A bucket is placed at the starting point which is 5 metres from the first potato. Bucket है, पहला पोटैटो यहाँ पे है जो उससे 5 मीटर की दूरी पे है। The other potatoes are placed 3 metre apart in a straight line, सीधी लाइन में है, फिर 3 मीटर के बाद एक और है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक और पोटैटो आ गया 3 मीटर के बाद, एक और आ गया यहाँ पे 3 मीटर के बाद, एक और आ गया 3 मीटर के बाद, फिर एक और आ गया 3 मीटर के बाद, इस तरह से पहला दूरी, पहली दूरी 5 मीटर की है, फिर 3-3 मीटर की दूरी पे पोटैटोस रखे हुए हैं। एक competitor picks up, starts from the bucket, ये जो लड़की है पहले यहाँ पे थी, पहले यहाँ पे थी, starts from the bucket, picks up the nearest potato, पहला पोटैटो को लेके जाना है, runs back with it and drops it in the bucket, इसको बकेट में पहुंचाना है। Runs back to pick up the next potato, फिर उसको यहाँ जाना है और फिर इसको ले जाके बकेट में डालना है, फिर से उसको नेक्स्ट पोटैटो तक जाना है, फिर उसको बकेट में डाल ले जाना है, ठीक है। And she continues the same way until all the potatoes are in the bucket. What is the total distance the competitor has to run? Race समझ में आया? डिस्टेंस निकालते हैं हम लोग, पहले रेस समझ में आया? रेस समझ में आया? ठीक है। <clears throat> डिस्टेंस निकालना है, एक एक करके निकालते हैं। फर्स्ट पोटैटो के लिए कितना काम करना है उसको, फर्स्ट पोटैटो के लिए कितना डिस्टेंस रन करना है उसे, 5 मीटर, बकेट से पोटैटो की दूरी 5 मीटर, फिर वापस 5 metre, 5 into 2। Second potato के लिए 5 metre plus 3 metre, 8 metres तक जाने पर 5 प्लस 3 8 मीटर तक जाने के बाद उसे पोटैटो मिलेगा। वापस जाने के लिए into 2। Third potato 5, 5 metre में फर्स्ट पोटैटो के पोजीशन पे पहुंचेगी, फिर plus 3 into 2, 5 plus 3 into 2 और फिर पूरे को इंटू 2, तब तो वापस आएंगे। तो पहले में कितना था 10 मीटर, दूसरे में कितना दौड़ना पड़ा 16 मीटर, तीसरे में कितना दौड़ना पड़ा 22 मीटर, चौथे में चेक कर लो फिर से, फोर्थ पोटैटो Five into three into three होगा इस बार, into two is equal to twenty eight metre. AP बन रहा है ten plus six sixteen, sixteen plus six twenty two, twenty two plus eight six twenty eight. AP बन रहा है, एपी बन रहा है मतलब काम बहुत आसान हो गया अब तो। कौन सा एपी बना हमारा? हमारा एपी बन रहा है ten comma sixteen comma twenty two comma twenty eight comma इस तरह से चलता जाएगा। कितने पोटैटोस थे? टेन पोटैटोस। देखो लास्ट पोटैटो को लेकर के भी उसको पोटैटो को उठाना है, वापस बकेट दौड़ना है। पोटैटो लास्ट पोटैटो के लिए देखो टेंथ पोटैटो, उसको बकेट से स्टार्ट करना है, आखिरी पोटैटो को उठाना है और फिर वापस भी दौड़ना है, बकेट तक जाना है, तभी तो बकेट में डाल पाएगी, नहीं तो कैसे होगा। तो लास्ट पोटैटो में भी सेम प्रोसेस हमारा चलता जाएगा। टोटल टेन टर्म्स तक इस टेन टाइम्स ये प्रोसेस उसको करना है। टेन टर्म्स, then ten potato नहीं है, टेन टर्म्स होगा यहाँ पे। एपी की बात कर रहे हैं तो टेन टर्म्स, ठीक है। तो इस एपी में हमारे पास ए है टेन, डी है सिक्स, एन है सिक्स, टेन, सम निकाल दो, टोटल जो होगा उतनी दूरी दौड़नी है, दौड़ना है। Five into twenty plus nine into six, five into seventy four, three hundred and seventy metres. काफी लंबा रेस हो गया, तीन सौ सत्तर मीटर का रेस है। देखने में लग रहा है क्या पांच मीटर तीन मीटर की दूरी पे आलू रखे थे, पांच तीन की बात कर रहे थे, पहुंच गए तीन सौ सत्तर मीटर तक। एपी बन गया था ये। ये एक्सरसाइज 5.3 कंप्लीट हो गई है। एक्सरसाइज 5.4 भी देख लेते हैं, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देख ही लेते हैं। पहला क्वेश्चन इस वीडियो में बनाते हैं, बाकी के क्वेश्चंस फिर अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। Which term of the AP 121, 117, 13, 113 dot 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 is the first negative term? ये क्या हो गया? फर्स्ट नेगेटिव टर्म नहीं पता है, नेगेटिव क्या होगा, माइनस वन होगा या माइनस टू होगा या माइनस थ्री होगा, पता नहीं है। चलो ट्राई करते हैं। तो एपी तो क्लियरली दिया है हमें, ए दिया है 121, डी कितना है माइनस फोर। हमें चाहिए नेगेटिव टर्म, मतलब ए एन जो है, A N is less than zero, ठीक है, A N less than zero है।
तो क्या कर सकते हैं, चलो पहले ए एन का फॉर्मूला तो लिख लो। A n is equal to A plus n minus one multiplied by D, यही होने वाला है। इसमें वैल्यूज भी डाल दो, 121 माइनस फोर इंटू एन माइनस वन, ठीक है, जो क्या हो जाएगा 121 और 121 प्लस 4 हो जाएगा, जो 125, 125 माइनस फोर एन, ठीक है। ए एन की वैल्यू क्या आ रही है, 125 माइनस फोर एन। तो हमारा ये फोर एन जो है 125 से बड़ा होना चाहिए, 125, अच्छा four n is greater than 125 होगा तब हमारा काम हो जाएगा। तो एन किससे बड़ा होगा, n is greater than 125 divide by 4 is equal to 31.25 आ रहा है, एन 31.25 आ रहा है, मतलब फ्रैक्शन आ रहा है तो एन नहीं, ग्रेटर का सिंबल है, ग्रेटर देन 31.25, 31.25 से बड़ा होगा एन तो ये नेगेटिव हो जाएगा, 31 में नेगेटिव नहीं होगा, n is equal to 31 में नेगेटिव नहीं होगा, लेकिन n is equal to 32 में नेगेटिव हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है। एन 31 जो है इससे छोटा है, n should be greater than 31.25, n 31.25 से बड़ा होना चाहिए। तो 31 अगर लेते हैं तो नेगेटिव नहीं आएगा, और 32 लेते हैं तो नेगेटिव आ जाएगा। 31.25 तो ले नहीं सकते हैं। चलो चेक कर लो, ए थर्टी वन निकालते हैं। A thirty one is equal to, इसी में डालो क्या, 125 minus 124 is equal to 1, और A thirty two is equal to 125 minus 128 is equal to minus three. पहला नेगेटिव टर्म माइनस थ्री, उसके बाद सारे नेगेटिव होंगे, है ना। Thirty second term is the first negative term, first negative term. उसके बाद तो सारे के सारे टर्म्स नेगेटिव हैं, फिर उसके बाद कोई नहीं बचा है। बात समझ में आ रही है कैसे हो गया? एक और तरीका, अगर ये नहीं समझ में आ रहा है तो मान लो हम लोग मान लेते हैं कहीं पे जीरो आता है, मान लेते हैं कहीं पे जीरो आता है और फिर निकाल देते हैं जीरो कौन सा टर्म होगा। ये तो समझ में आ रहा है ना, कहीं पे एक बार जीरो हो जाएगा फिर जीरो से नीचे हो जाएगा। तो ये जो है हमारा 121 minus four into n minus one is equal to zero कर दो, ठीक है, क्या आएगा ये? Four into n minus one is equal to one twenty one, n minus one is equal to one twenty one divide by four is equal to thirty point two five, n is equal to thirty one point two five. Thirty one point two five आ रहा है। थर्टी वन पॉइंट टू फाइव के बाद जितने टर्म्स हैं वो सारे नेगेटिव होंगे। तो ये टर्म सीरीज में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है उससे, कोई दिक्कत नहीं है इससे। लेकिन इसके बाद जो टर्म एग्जिस्ट करेगा थर्टी वन पॉइंट टू फाइव के बाद जो भी होगा वो सब के सब नेगेटिव होंगे। ओके, क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू छोड़ो, अगले वीडियो में देखते हैं इसको।